हेलो फ्रेंड्स, आप सबका pushpanjali गार्डन में बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए फ्रेंड्स, विनका के फ्लावर काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। गजानिया के भी फ्लावर ये देखिए खिल रहे हैं। और फ्रेंड सुबह सुबह का टाइम है तो अब देखिए ये फ्लावर अभी खिलना स्टार्ट हुए हैं। ये देखिए फ्रेंड, तो समर के सारे फ्लावर खिलना स्टार्ट हो गए हैं। थर्मोकोल के डिब्बों में हम गर्मियों की सब्जियां बहुत ही आसानी से लगा सकती हैं कि क्योंकि थर्मोकोल के डिब्बों में काफ़ी ठंडक रहती है, इससे हमारी सब्जियां बहुत अच्छे से हो जाती हैं फ्रेंड टैरेस पे, क्योंकि टैरेस पे बहुत गर्मी रहती है। तो देखिए फ्रेंड, ये है लाल साग चौलाई लाल वाली, और ये है शिमला मिर्च। इसको हम अभी कुछ दिन पहले लाए थे, तो इसमें एक फल लगा था लेकिन सूख गया है क्योंकि लगाए थे इसको, रिपोर्टिंग किए थे। तो फ्रेंड ये तो सूख गया पर नए फल इसमें आ रहे हैं, कुछ दिन में बुशी होगा। और फ्रेंड इसकी हम एक बार हार्वेस्टिंग कर चुके हैं। ये देखिए जहाँ जहाँ से हमने तोड़ा है, ये देखिए यहाँ से तोड़ा है और यहाँ से तोड़ा है। काफ़ी तो मतलब एक बार की सब्जी हमको मिल गई है। अब इसमें काफ़ी नई नई शाखाएं निकलेंगी और, और भी बुशी हो जाएगा। तो फ्रेंड ये बहुत ही आसानी से टैरेस पे हो जाता है लाल साग। और गोभी गर्मी में बहुत गर्मी पड़ती है तो गोभी हो नहीं पाती है, तो इसको हम छाए में लगाए हुए हैं, तो छाए में बहुत आसानी से ये हो जाती है। तो इसमें गोभियाँ लग रही हैं फ्रेंड, पर बहुत बड़ी नहीं, छोटी-छोटी गोभियाँ लग रही हैं, फिर भी कुछ ना कुछ तो निकल ही आएगा फ्रेंड। और ये प्याज है, तो प्याज हमने लगाया है, नीचे इसके बल्ब बन रहे होंगे, प्याज बन रही होगी। इसके बीज भी हमने रखे हैं, इसको कलेक्ट करेंगे फ्रेंड अगले सीज़न के लिए। और ये है टमाटर के कुछ पौधे हमने लगाए हैं, देखिए इतने बड़े-बड़े हो गए हैं और इसको अलग-अलग करना है फ्रेंड। काफ़ी सारे टमाटर जितने हमने लगाए थे सारे देखिए जर्मिनेट हो गए हैं। तो थर्मोकोल के डिब्बे में बहुत आसानी से कोकोपीट की एक परत डाल के आप लगा सकते हैं। और ये पालक है, तो पालक गर्मी में बहुत अच्छी नहीं हो पाती है, इसकी पत्तियाँ थोड़ी छोटी हैं पर फिर भी खाने लायक पालक निकल आएगी फ्रेंड। एक बार हो जाएगी तो निकाल लेंगे, तो फिर से इसमें काफ़ी पत्तियाँ निकलेंगी। तो फ्रेंड इस तरह पालक और लाल भाजी बहुत आसानी से देखिए हो जाती हैं टैरेस पे।
पत्तेदार सब्जियाँ हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं और गर्मियों में बेल वाली सब्जियाँ ज़्यादा फैलती नहीं हैं। तो फ्रेंड, एक ही थर्मोकोल के डिब्बे में हमने तीन प्लांट लगा दिए हैं, एक तुरई का और एक करेला का और खीरे का। सभी अच्छे से हो रहे हैं क्योंकि ये ज़्यादा फैलेंगे नहीं, ठंडी में ज़्यादा फैलते हैं और गर्मी में बहुत ही कम फैलते हैं और इसमें फ्रूटिंग होने लगती है। तो देखिए करेला चढ़ रहा है और ये तुरई का बेल और ये है खीरा। सभी कुछ आराम से हो रहे हैं, एक दूसरे का सपोर्ट इनको मिलेगा, इनको ठंडक मिलेगी एक दूसरे से, तो बहुत अच्छे से ये होंगे। और फ्रेंड इसमें ककड़ी है और खीरा दोनों लगे हैं। तो फ्रेंड ये भी अच्छे से हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, चढ़ने की भी व्यवस्था हमने की है। और फ्रेंड ये अरबी का पौधा, इसको भी हमने लगाया है। और देखिए फ्रेंड ये बैगन, तो बैगन थोड़ा सा ही प्लांट बड़ा है, अभी देखिए इसमें बैगन लगने स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए इधर भी देखिए एक बैगन लगा है। और फ्रेंड इनमें फूल भी लग रहे हैं काफ़ी सारे। तो ये धीरे-धीरे बड़ा होगा और भी इनमें फ्रूटिंग फ्लावरिंग होंगी। तो इस प्रकार बैगन भी बहुत अच्छे से थर्मोकोल के डिब्बे में लगाया जा सकता है और इनमें काफ़ी ठंडक मिलती है, मिट्टी फैली रहती है और अच्छे से इनकी जड़ें फैल जाती हैं। और देखिए फ्रेंड ये अरबी का कितने बड़े-बड़े पत्ते हुए हैं, छोटे से प्लास्टिक के डिब्बे में लगा हुआ है। इनके पत्तों से पकौड़ी वगैरह बहुत अच्छी बनती है, इनको हार्वेस्ट भी आप कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करिए।